हलो चिल्रन, हिंदी ग्रामर क्लास में आप सभी का स्वागत है तो बच्चों, आज हम हिंदी ग्रामर में मोहावरे पढ़ेंगे और समझेंगे मोहावरे, शब्दों का वेह समू जो अपना सामान अर्थ छोड़कर उससे कोई विशेश अर्थ दे मोहावरा कहलाता है अर्थार, शब्दों का सम्हू यानि वाग के कोई भी एक कोई विशेश बात को बताए या किसी विशेश अर्थ को स्पस्ट करे उसे हम मोहावरा कहते हैं आईए, अब हम कुछ मोहावरे एवं उनके अर्थ समझते हैं आँखों का तारा, अर्थ बहुत प्यारा होना, वाक्य प्रयोग, श्री क्रेश्न माताय अशोधा के आँखों के तारे थे अगला मोहावरा अंगुठा दिखाना अर्थ किसी काम के लिए मना करना बाक्य प्रियोग मतलबी लोग मौके पर अंगुठा दिखा देते हैं अगला मोहावरा अंधे की लाठी होना अर्थ एक मात्र सहारा होना बाग के प्रियोग राहुल अपनी दादी के लिए अंधे की लाठी है अगला मोहावरा इद का चांद होना अर्थ बहुत कम दिखाई देना बाग के प्रियोग रिया तुम तो आजकल इद का चांद हो गई हो जब हमें कोई बहुत समय बाद देखता है तब हम इस मोहावरे का प्रियोग करते हैं अगला मोहावरा मूह में पानी आना अर्थ जी लल्चाना बाग के प्रियोग आईस क्रिम देखते ही बच्चों का जी लल्चाने लगता है अगला मोहावरा हाथ बटाना अर्थ किसी की काम में मदद करना बाग के प्रियोग दिया अपनी मा का काम में हाथ बटा रही है एक और मोहावरा फूला ना समाना बहुत प्रसन होना बाग के प्रियोग कक्षा में प्रथम आने पर सोनू फूला नहीं समाया तो बच्चों इस प्रकार हमने कुछ मोहावरों का अर्थ और उनका वाक्यों में प्रियोग करना समझा और जाना तो अब आप इन मोहावरों को अपने नोट बुक में लिखेंगे और अभ्यास करेंगे थैंक यू और वे नाइस दे